नमस्कार दोस्तों, YouTube के इस चैनल पे आपका स्वागत है और मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ एक और इन्फॉर्मेटिव video. इस video का मकसद होगा कि बहुत सारे पेरेंट्स ने अब तक इंक्वायरी की है कि रशिया में जो एडमिशन का जो प्रोसेस होता है, जो प्रोसीजर होता है वो क्या है और क्या-क्या स्टेप्स हैं। तो अंत तक देखिए video, मैं आपको पूरा फुल प्रोसीजर बताऊंगा कि कैसे होता है एडमिशन। तो बात करते हैं एडमिशन प्रोसीजर की कि रशिया में जो एडमिशन प्रोसेस है या प्रोसीजर है वो किस तरीक़ा से होता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बोलूँगा कि बच्चे को सबसे पहले जो स्टेप होती है वो होती है यूनिवर्सिटी सिलेक्शन। आपको अपनी यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करनी होगी। जैसे ही आप यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लेते हैं, आप अपनी कंपनी को बताएंगे, अगर आपने कंपनी के थ्रू की है कि आपने ये यूनिवर्सिटी सेलेक्ट की है, उस यूनिवर्सिटी में आपके पासपोर्ट और ट्वेल्थ की मार्कशीट और आपके फ़ोटो स्कैन करके भेज दिए जाते हैं। जैसे ही वो डॉक्यूमेंट भेजते हैं, यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे आपका वहाँ पर रजिस्ट्रेशन होता है और रजिस्ट्रेशन के बाद में आपको एक आईडी एंड पासवर्ड मिलता है, जिसके थ्रू आप एडमिशन, आप एंट्रेंस एग्ज़ाम देते हैं। टू टू थ्री डेज़ के अंदर आपका जो एग्ज़ाम का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो जाता है। मोस्ट ऑफ the time बच्चे इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर जाते हैं, पास हो जाते हैं। पास होने के बाद में यूनिवर्सिटी आपसे बोलती है, एक डेट देती है कि इस डेट को आपको इनविटेशन लेटर मिल जाएगा। दोस्तों इनविटेशन लेटर के लिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको क्लियर कर दूं कि दो तरीका से आपको इनविटेशन लेटर यूनिवर्सिटी प्रोवाइड कराती है। नंबर वन की जो नंबर वन पे है वो है कि यूनिवर्सिटी खुद आपको इनविटेशन लेटर दे दे। नंबर टू की जो यूनिवर्सिटी को पावर नहीं है खुद इनविटेशन लेटर इशू करने के लिए, तो वो लेटर इशू किया जाता है एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा। तो जो पहला लेटर मैंने बताया जो यूनिवर्सिटी खुद देती है उसमें तीन से पाँच दिन लगेंगे आपको, आपको इनविटेशन लेटर मिल जाएगा। और जो सेकंड टाइप का जो इनविटेशन लेटर है उसमें मिनिमम ट्वेंटी वर्किंग डेज़ लगते हैं दोस्तों। तो इनविटेशन लेटर मिलने के बाद में जो प्रोसेस स्टार्ट होती है कि आपको अपना पासपोर्ट देना होता है, ट्वेल्थ की मार्कशीट देनी होती है अपनी कंपनी को कि वो आपको वीज़ा लगा पाएँ। और मार्कशीट को मार्कशीट लेने का जो रीज़न वो है कि जो इंडियन फॉरेन मिनिस्ट्री होती है उस पर अपोस्टाइल लगता है कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो वैलिड है। तो बहुत जल्द वो समय भी आता है कि आपके पासपोर्ट पर वीज़ा लग गया है और आपकी जो ट्वेल्थ की मार्कशीट है वो अपोस्टाइल्ड हो चुकी है। आगे की प्रोसेस मैं आपको बताऊं कि कंपनी आपके लिए फ़्लाइट टिकट बुक करती है और फ़्लाइट टिकट बुक करने के बाद में आपको उस एक गिवन डेट को बुलाया जाता है इंदिरा गांधी एयरपोर्ट पर। मैं आपको सजेस्ट करूंगा यहाँ पर कि आप कम से कम छः घंटे पहले इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुँचें और वहाँ पर कंपनी के टीम मेंबर्स जो भी जिस कंपनी से आप एडमिशन ले रहे हैं वहाँ पर वो होंगे, वहाँ पे वो काउंसलिंग करेंगे, आपको समझाएंगे होल प्रोसेस को किस तरीक़ा से आपको ट्रैवलिंग करनी चाहिए। Most of the time company का एक टीम मेंबर बच्चों के साथ पूरे ग्रुप के साथ में ट्रैवलिंग करता है और वो आपको रशिया तक उनके हॉस्टल तक छोड़ता है।
तो जैसे ही आप वहाँ से फ्लाई करते हैं इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से, आपको रशिया में जो भी रिस्पेक्टेड जो आपकी यूनिवर्सिटी है वहाँ पर आपको पिकअप कर किया जाता है। पिकअप करने के बाद में आपको छोड़ा जाता है हॉस्टल, और हॉस्टल में जैसे ही आप पहुँचते हैं विद इन 24 आवर के अंदर आपके मेडिकल टेस्ट कराए जाते हैं। मेडिकल टेस्ट कराने के बाद में आपका एक हॉस्टल का रजिस्ट्रेशन होता है। जैसे ही आपका हॉस्टल का रजिस्ट्रेशन हो जाता है, यूनिवर्सिटी से आपको कॉल आती है कि आपको यूनिवर्सिटी आना है। जैसे ही आप यूनिवर्सिटी पहुंचते हैं वहां पर आपका एक कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है और कॉन्ट्रैक्ट साइन होने के बाद में आप यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल स्टूडेंट बन जाते हैं। स्टूडेंट जैसे ही आप बनते हैं आपको एक ऑफिशियल ग्रुप में ऐड कर दिया जाता है और उस ग्रुप में आपको इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं कि इस इस तारीख को आपकी क्लासेस हैं। तो ये आपकी होल जर्नी रही, या मैं कहूँ तो स्टेप बाय स्टेप मैंने होल प्रोसीजर को यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है, आपके डॉक्यूमेंट स्कैन से लेके आपकी क्लास तक के लिए। तो इन शॉर्ट मैं आपको एक शॉर्ट में थोड़ी सी ये पूरी स्टोरी, एक समरी बता रहा हूँ दोस्तों। प्रोसीजर क्या होता है, सबसे पहले आपको देने होते हैं आपके पासपोर्ट और ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट। उस मार्कशीट के बेसिस पे आपका रजिस्ट्रेशन होता है यूनिवर्सिटी के पोर्टल पर, वहाँ से जनरेट होता है एक आईडी एंड पासवर्ड जो आपको दिया जाता है। उस आईडी एंड पासवर्ड से आप एग्ज़ाम देते हो। तीन से चार दिन के अंदर जो भी एक रिस्पेक्टेड टाइम है उस गिवन टाइम में आपको रिजल्ट मिल जाता है। रिजल्ट मिलने के बाद में यूनिवर्सिटी आपको डेट देती है कि इस तारीख को आपका इनविटेशन लेटर मिल जाएगा। इनविटेशन लेटर आपको मैंने बता दिया कि टू टाइप्स के होते हैं, एक होता है मिनिस्ट्री की साइड से, एक होता है यूनिवर्सिटी की साइड से। जैसे ही वो लेटर आपको मिल जाते हैं, इंडिया में कंपनी आपको वीज़ा देती है। वीज़ा मिलने के बाद में आपकी फ़्लाइट टिकट की जाती है। फ़्लाइट टिकट करके जैसे ही आप रशिया में आते हैं, हॉस्टल का रजिस्ट्रेशन होता है। रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन होने के बाद में यूनिवर्सिटी आपको इनवाइट करती है, आपका कॉन्ट्रैक्ट साइन करती है। कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के बाद में आपको एक ग्रुप में, एक ऑफिशियल ग्रुप में ऐड कर दिया जाता है, जहां से आपको इंस्ट्रक्शन मिलते हैं आपकी किस किस तारीख को क्लास है और कहाँ पे है। तो ये होल प्रोसीजर मैंने आपको समझा दिया है। आई थिंक आपके सारे जो भी क्वेश्चन थे वो यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। Thank you very much.